kidney stone पे। यदि आपके किडनी में स्टोन है तो आप इसको घर पे कैसे ठीक कर सकते हैं, इस पे हमने अपने यूट्यूब चैनल पे कम से कम पचास वीडियो दिए हैं। वहाँ फॉलोअर कम है इसीलिए देखते नहीं, लेकिन ये फेसबुक पेज के लिए स्पेशल मैं बना रहा हूँ। देखिए, kidney stone जो है आज की आम बीमारियों में शामिल हो गई है, यानी प्रत्येक तीसरे घरों में एक kidney stone के पेशेंट आपको मिलेंगे। इसका कारण है, और ये तीन नहीं, अब आने वाले समय में प्रत्येक तीसरे घर में देख रहे हैं। अब हर एक पांचवें परिवार में, मतलब कि एक परिवार है, यदि दस लोग हैं तो उसमें एक लोगों को जरूर दिखे। आने वाले समय में जिस तरीके का खान पान हो गया है, दिनचर्या हो गया है, उस तरीके के मैं बता रहा हूँ। अब आगे क्या होगा, अब आगे की बात है, लेकिन ऐसा अनुमान में लग रहा है जितने तेज़ी से ये पेशेंट बढ़ रहे हैं। kidney stone बेसिकली बनता कैसे है, इस चीज़ को समझिए। और दोस्तों, इस वीडियो को यदि अंत तक आपने देख लिया तो आप किसी डॉक्टर से इलाज कराने से पहले आपको इतना नॉलेज हो जाएगा कि आप डॉक्टर को ही सलाह देने लगेंगे। डॉक्टर भी सोचेंगे कि आपके पास इतना नॉलेज आया कहाँ से। दोस्तों, मैं पिछले तीन साल से kidney stone पे और गॉल ब्लैडर स्टोन पे काम कर रहा हूँ। काफ़ी सारे पेशेंट को देखा, काफ़ी सारे पेशेंट को ठीक भी किया है। हमारे यहाँ जो पेशेंट आ गए हम उनको चैलेंज करते हैं कि यदि हमारे यहाँ से पथरी आपका नहीं निकला तो कहीं नहीं निकलेगा, इसकी गारंटी है। इस तरीके से दावे करते हैं। और हमारे यहाँ पेशेंट आते कब हैं? जब सभी जगह से हार जाते हैं तब। ऑनलाइन में भी यही सिस्टम है। ऑनलाइन में तो और इजी कर देते हैं, या हमारे ब्रांच पे आकर इलाज कराएं या घर बैठे इलाज कराएं, कोई अंतर नहीं है। सबसे ज़्यादा बेनिफिट ये होगा जब घर बैठे इलाज कराएंगे तो। ब्रांच पे तो उतना पेशेंट को समय ही नहीं दिया जाता है जितना ऑनलाइन में दिया जाता है। तो पहले बता देते हैं कि kidney stone होता कैसे है। देखिए, किडनी में यदि स्टोन हो रहा है तो अधिक मिनरल और सॉल्ट की वजह से हो रहा है। यदि आपके किडनी में मिनरल, जैसे ब्लड में मिनरल और सॉल्ट ज़्यादा है, और किडनी का काम क्या है कि आपके ब्लड को फिल्टर करना, और इस ब्लड को फिल्टर करना, जब फिल्टर करती है ज़्यादा मिनरल और सॉल्ट आते हैं तो कहीं ना कहीं किडनी में डिपॉजिट होने लगते हैं, एक ठोस पदार्थ का निर्माण कर लेते हैं। अब ये मिनरल और सॉल्ट अब किस चीज़ का है, जैसे कि कैल्शियम सबसे ज़्यादा है आपके ब्लड में, कि कैल्शियम ऑक्जिलेट से एक पथरी बनती है, दूसरा सिस्टोन से पथरी। तो मैं ये सब आगे चर्चा करूंगा। तो मिनरल और सॉल्ट मिलने की वजह से ये पथरी बन जाती है। दोस्तों, इसमें एक चीज़ और बताएंगे, कौन कौन सी पथरियाँ निकलती है, कौन कौन सी पथरियाँ नहीं निकलती है। इस वीडियो को हम थोड़ा लंबा करेंगे।
तो देखिए, किडनी में चार तरह की पथरिया होती है। पहला पथरिया जो होती है सबसे ज़्यादा बेसिकली पेशेंट में देखने को इस टाइम मिल रहा है कैल्शियम की। तो पहला टाइप की जो पथरी हो गई कैल्शियम का, दूसरा हो गया सिस्टीन, जो बहुत कम ही मात्रा में पेशेंट को देखने को मिल-, मिलता है, लेकिन सबसे ज़्यादा मात्रा में कैल्शियम ऑक्सलेट के ही पथरी देखने को मिल रही है। दो पथरी मैंने बता दी। और तीसरा यूरिक एसिड का, तो यूरिक एसिड का भी स्टोन मिल जाता है। और चौथा आपको मिलेगा स्टोन जो यूटीआई इन्फेक्शन की वजह से आपको मिलता है, UTI struvite stones. Struvite stones ये जो है आपको यूटीआई इन्फेक्शन की वजह से काफ़ी परसेंट में देखने को मिलता है। ये महिलाओं में मैंने अधिकतर देखा है। ये डायग्नोस जो इस पे काम कर रहे हैं उनको विशेष तरीके से नॉलेज होता है। यदि आपके इसमें से कोई भी स्टोन है, ये नहीं बोलते कोई भी त-, किसी भी तरह का स्टोन है, कैल्शियम हो, स्ट्रूवाइट हो, सिस्टीन हो, यूरिक एसिड स्टोन हो, यदि काफ़ी पुराना हो चुका है, यानी साल दो साल से आप दवा खा चुके हैं और आपकी पथरियाँ बाहर नहीं आ रही है, तो ये एक बात समझ लीजिए कि अब उसके लिए दवा की आवश्यकता नहीं, उसके लिए ऑपरेशन की आवश्यकता है। एक चीज़ और यहाँ रोकेंगे हम, यदि आपके किडनी में एक सेंटीमीटर से अधिक का स्टोन है, एक सेंटीमीटर का मतलब होता है दस एम एम, यदि दस एम एम से अधिक का स्टोन है तो ये स्टोन अब दवा से नहीं, ये स्टोन आपका अब ऑपरेशन से निकलेगा। फिर बहुत सारे वैद्य हकीम ये सोचेंगे अरे हम तो पंद्रह पंद्रह एम एम गला देते हैं, बीस बीस एम एम गला देते हैं, तो ये आपकी बहादुरी नहीं है। ये हम लोग भी कर देते हैं, पंद्रह एम एम बीस एम एम भी गला देते हैं, लेकिन दो दो एम एम की पथरियाँ नहीं निकलती है। यदि आप पथरी मरीज हैं, किडनी में पथरी है, आप गांव में घूम करके देख लीजिए, पता चलेगा कि तीन एम एम का चार एम एम का स्टोन दो दो साल से दवा खा रहे निकल नहीं रहा है। तो जहाँ पच्चीस एम एम की पथरिया जो गल गई तो तीन एम एम का क्यों नहीं गल रही है? ये कहना गलत है। वही पथरी गल सकता है जो गलने के लायक हो, जो स्टार्टिंग पीरियड में हो। अब ये काफ़ी पुराना हो चुका है, काफ़ी लंबे समय से दवा खा चुके, तो ये स्टोन हार्ड हो जाता है। या दो एम एम का हो, या पंद्रह एम एम का हो, या बीस एम एम का हो, निकलने की संभावना बहुत कम है। अब हाँ, एक चीज़ और देखा गया है, हमारे यहाँ जो पेशेंट आते हैं जो कहीं नहीं निकलते हैं, उस पेशेंट को भी हम निकालने का प्रयास करते हैं और बहुत सारे पेशेंट को निकल भी जाता है। मैंने और इसके आधार पे हम बता रहे हैं किडनी की जो पार्ट है, upper pole, lower pole, middle pole, अधिकतर मैंने देखा है कि अपर पोल और लोअर पोल में यदि पेशेंट को पथरी फंसा हुआ है, चाहे उस स्थान पे है, तो बहुत कम ही चांस रहता है निकलने का, या दो एम एम का हो या पंद्रह एम एम का हो। हाँ, निकलने का चांस कब बढ़ता है? जब आपका स्टार्टिंग है, जैसे पथरी हुआ चार पाँच महीने छः महीने के अंदर का है तो हमारे यहाँ निकलने की संभावना है, बाकी के यहाँ भी निकल सकता है। यदि पथरी गल के निकलेगी तो निकल जाएगी, यदि पथरी गल नहीं रही है तो बिल्कुल नहीं निकलेगी। और हम जब भी पेशेंट का इलाज करते हैं तो एक तरह का नहीं, स्टोन के लिए हमको चार पांच दवा इस्तेमाल कर देते हैं, एक ही बार इस्तेमाल करते हैं ताकि पेशेंट को कहीं से बचे ना पथरी। और मेरा मैनेजमेंट दूसरे तरीके का होता है, हम ऐसा नहीं पेशेंट को दवा दे दिया और भूल गया खा रहा है कि नहीं। हमारा ऐसा मैनेजमेंट होता है कि पेशेंट दवा भी खाएंगे और हमें पूछने की भी आवश्यकता नहीं है, उनकी मजबूरी हो जाएगी दवा खाना यदि हमसे वो जुड़ चुके हैं तो। तो आप एक चीज़ आपको यहाँ कंसेप्ट क्लियर कर दिया कि यदि आपकी पथरिया गलने वाली है तो गल जाएगी, गलने वाली नहीं है तो बिल्कुल नहीं गलेगी, या वो स्टोन दो एम एम का हो या वो स्टोन पच्चीस एम एम का क्यों ना हो। तो ये आप खुद देख सकते हैं आपके गांव समाज में कि दो दो एम एम के पथरी के लिए लोग दवा खा रहे हैं, हो सकता है कहीं आप ही ना खा रहे हो, दूसरे के लिए क्या करें। यदि आपको गुर्दे में दो एम एम का स्टोन होगा या चार एम एम का होगा या छः एम एम का होगा, तो दो साल से दवा ले रहे होंगे काफ़ी डॉक्टरों के यहाँ, आपकी पथरी नहीं निकल रही होगी। लेकिन वहीं अपने मित्र को देखे होंगे कि आठ एम एम दस एम एम का स्टोन निकल गया होगा और आपका नहीं निकला। तो यही चीज़ हम आपको समझाना चाह रहे हैं इस वीडियो से कि यदि आपकी स्टोन गलने वाली होगी तो गल के निकल जाएगी, गलने वाली नहीं होगी तो गल के नहीं निकलेगी। लेकिन हमारे यहाँ थोड़ा एडवांस ये होता है कि हम पेशेंट को नहीं भी गलने वाला हो तो यदि एक सेंटीमीटर से कम का हो, एक सेंटीमीटर से कम यानी सात एम एम, आठ एम एम, नौ एम एम, पाँच एम एम, ये सारे संभावना रहता है कि हम लोग निकाल ही देते हैं। इसलिए कि हम इलाज नहीं, हम मैनेजमेंट करते हैं। हम इस तरीके से पेशेंट का मैनेजमेंट करते हैं कि वो दवा खाएगा और उसका पथरी निकलेगा, चाहे जिस तरीके से निकले। गल के निकल गया तो ठीक है, नहीं तो डायरेक्टली बहुत सारे पेशेंट को हमने निकाल दिया। पच पच एम एम की पथरिया तो डायरेक्टली निकल जाती है कभी कभार, उसके साथ थोड़ा ब्लड भी आने लगता है। तो आप कहीं से भी दवा ले रहे हैं, किसी तरह कोई घबराने की बात नहीं है, आप कहीं भी ले, लेकिन अभी जो हम बताने जा रहे हैं उसको ज़रूर इस्तेमाल करें। दवा में बहुत सारे लोग सिस्टोन, नीरी, पत्थरचूर, पत्था, जो पत्थरचूर पसान भेद जिसको बोलते हैं, ये सब सारे इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए पत्थरचूर या पत्थर चतरा या पसान भेद कब असर करता है, सब लोग गांव समाज में भी बोलते हैं, डॉक्टर भी बोलते हैं, हाँ इससे पथरिया निकलती है। सच बात है, उससे बेहतर तो कोई दवा ही नहीं है। पत्थरचूर पसान भेद जो बोलते हैं, इसके दो दो पत्ते लोग चबाते हैं, इससे बेहतर कोई दवा नहीं है। यदि पथरी के लिए कोई दवा बन रहा है तो उसमें इसका इस्तेमाल ज़रूर किया होता है पसान भेद का। तो ये जो पथरी के लिए क्या कब इस्तेमाल होगा, कब लाभ देगा, यदि आपका स्टोन तत्काल का है, जैसे आपको हुआ और आपको इसको लेना शुरू कर दिए तो काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट है। और साल दो साल के बाद ले रहे हैं किसी के कहने पे तो बिल्कुल इसका रिजल्ट नहीं है।
तो इसका बेहतर रिजल्ट कब है? स्टार्टिंग पीरियड में। तो घबराने की बात नहीं, आप कहीं भी हैं पत्थर चूर्ण का भी इस्तेमाल कर सकते हैं यदि स्टार्टिंग स्टेज में है। नहीं तो डॉक्टर चार पांच तरह की दवाइयाँ भी देते हैं, जैसे नेरी, सिस्टोन, स्टोनिल, ये सब आता है। और ये सबको भी इस्तेमाल डॉक्टर, भले ब्रांड नेम सबका अलग अलग होता है लेकिन दवा एक ही होता है। लेकिन इलाज करने का तरीका कुछ बदल जाता है। हम कैसे इलाज करते हैं इस चीज़ को आप जान लीजिए। बहुत सारे लोग फेसबुक जो पे वीडियो देखते हैं, यूट्यूब पे बार बार पूछते हैं कि आप कैसे इलाज करते हैं। मेरा इलाज करने का तरीका बिल्कुल अलग है। हम पेशेंट को सबसे पहले सुबह में खाली पेट में पानी देते हैं ताकि पेशेंट का पेट साफ हो। हमारे यहाँ कुछ ऐसे मेडिसिन हैं जो हमेशा पानी में ही लेना होता है, तो पानी से पेशेंट बच नहीं पाएंगे। दूसरा यह है कि मेरा खान पान हर मरीज का शरीर के अनुसार, वजन के अनुसार हम डाइट चार्ट तैयार करते हैं कि आपको महीने दिन का, पंद्रह दिन का यदि प्रोटोकॉल चला रहे हैं तो उसमें आपको ये चीज़ खाना है, इसके अलावा इससे बाहर खाना ही नहीं है। खाना होगा तो पंद्रह दिन के बाद खाएं। ये कोई डॉक्टर आपको नहीं करेंगे। पहला पेट साफ करना और दूसरा वजन के हिसाब से, उम्र के हिसाब से डाइट चार्ट तैयार करके देते हैं, या गॉल ब्लैडर की पथरी हो या किडनी की पथरी हो। दो, और उसके बाद कुछ ऐसे मेडिसिन होते हैं जैसे बाहर बाहर से आपने लिया है सिस्टोन, नेरी, ये सब जो दवा ले रहे हैं इसको भी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ कुछ ऐसे नुस्खे होते हैं जिसको हम बना करके भी हमारे स्टाफ के द्वारा दिया जाता है। और यदि ऑनलाइन में आप देख रहे हैं तो आपको नुस्खे हमारे यहाँ से कोई मेडिसिन लेने की आवश्यकता नहीं है, आपको नुस्खा बता दिया जाएगा, बनाकर इस्तेमाल करेंगे। ये हर एक मरीज पे अलग अलग होता है, उम्र के हिसाब से नुस्खा बताया जाता है। ऐसा नहीं कि एक नुस्खा बता दिया जाए वो सभी पे काम करे, ऐसा कभी नहीं होता है। मरीज का शरीर के अनुसार और उसने कितना मात्रा में दवा लिया है उसको देखा जाता है, कितना दिन का ये स्टोन हो चुका है उसको देखने के बाद वो नुस्खे को दिया जाता है, बताया जाता है कि आप इस इस नुस्खे को बनाकर प्रयोग करें। ऐसा करेंगे पंद्रह से बीस दिन, महीने दिनों में छोटे छोटे पथरी होंगे तो पंद्रह से बीस दिन में आपका निकल जाएगा। यदि बड़े साइज के पथरी होंगे तो कम से कम आपका पैंतालीस दिन लग जाएगा। तो मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, स्क्रीन पे चल रहा होगा, आप इस पे संपर्क कर सकते हैं। हमारी टीम से बात होगी, हमसे बात अक्सर नहीं होती है, इसलिए कि हम अलग-अलग जगह पे उत्तर प्रदेश में अलग-अलग दिन पे बैठते हैं, इसलिए बात करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो यदि आप इलाज लेना चाहते हैं तो इन नंबरों पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं या कॉल करके हमारे स्टाफ से बात कर सकते हैं और आप हमसे इलाज ले सकते हैं। यदि आपको ऐसा लगता है कि ऑनलाइन में इलाज कैसे होता है तो ऑनलाइन में मैंने बता दिया है कि आप हमारा जो फीस है पेड करेंगे और हम आपके वजन के अनुसार, आयु के अनुसार डाइट डाइट चार्ट तैयार करेंगे। उसके बाद कुछ नुस्खे बताएंगे जो आपके उम्र के हिसाब से, आपके समस्या के हिसाब से सूटेबल हो, और कुछ बाहरी मेडिसिन यानी तीन जो पहले से आप ले चुके हैं वही मेडिसिन चलाएंगे, यानी तीन चीज़ हम चलाएंगे। आप घर पे ही रहेंगे, पंद्रह से बीस दिनों में ठीक हो जाएंगे।
ऐसा करते हैं, आप संपर्क कीजिए, जुड़िए। और स्टोन पे काफ़ी अनुभव प्राप्त किया है मैंने। हम बहुत सारे पेशेंट को तो रिपोर्ट देख कर ही बता दें निकलेगा कि नहीं निकलेगा, इतना भी अनुभव है। आज जो पथरी हमारे यहाँ से नहीं निकल पाया, यदि जिस तरीके से मैंने बताया और पेशेंट किया, यदि नहीं निकल पाया तो फिर निकलना असंभव बात है कहीं। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यदि फेसबुक पेज पर देखें तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए। और दोस्तों इलाज के लिए घबराइए नहीं, संपर्क कीजिए, आपका पैसा कहीं फंसने वाला नहीं है। यदि हमारे पास आ जाता है तो बिल्कुल नहीं फंसेगा। हाँ, कमेंट्स बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर न दें, नहीं तो आपसे ठगी की जा सकती है। हमने किसी भी तरह का मेडिसिन ऑनलाइन में बेचते नहीं हैं। हम ऑनलाइन में कोई ना मेडिसिन भेजते हैं। यदि पेशेंट की ज़्यादा रिक्वेस्ट हो तो हमारे स्टाफ को जो भी पैसा देना हो दे दीजिए, वो बनाकर भेज देंगे। लेकिन हमारे यहाँ ना किसी तरह का मेडिसिन बनाया जाता है, नहीं भेजा जाता है। दवा बेचने का कारोबार हमारा नहीं, हमारा प्रॉपर तरीके से इलाज का कारोबार है। इलाज करेंगे, इलाज का जो फीस लगेगा मैं लूँगा और आप ठीक हो जाएंगे। तो व्हाट्सअप नंबर चल रहा है, उस पर संपर्क करें।